नमस्कार, द Cooking Rack में आप सभी का स्वागत है। व्रत के लिए बनाएंगे साबूदाने की पूड़ी, बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी, जो आपको बहुत पसंद आएगा। आप इस पूड़ी को व्रत में बनाकर खाएं या ऐसे ही नाश्ते में बनाकर खा सकते हैं। इसके साथ आप बनाएं पनीर और शिमला मिर्च की सब्जी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इस सब्जी की रेसिपी का लिंक हमने नीचे दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। आप इसे कम तेल से तवे पर सेक कर भी बना सकते हैं। तो इसके लिए हमने लिया है मेजरिंग कप से एक कप साबूदाना, जिसे हमने अच्छे से दो तीन बार धो लिया है। इसे हमने बहुत कम पानी डालकर भिगो दिया था। पानी हमने इतना डाला था कि साबूदाना उसमें डूब जाए और इसे हमने छः से सात घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। आप चाहें तो पूरी रात के लिए भिगो सकते हैं। साबूदाना अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। बारीक वाले ग्रेटर से आधा कच्चा आलू ग्रेट करके डाल देंगे। थोड़ा सा कच्चा आलू डालने से ये पूड़ी बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनती है। दो मीडियम साइज आलू को हमने उबाल कर छील कर ग्रेट कर लिया है, उसे डालेंगे। साथ में डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सेंधा नमक, नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें, एक चम्मच Chilli Flakes. साथ में डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, दो बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसमें से आप जो चीज़ें व्रत में नहीं खाते हैं उसे स्किप कर दें। अच्छे से इसे मसल कर बिल्कुल आटे की डो की तरह इसे बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये डो तैयार है पूड़ी बनाने के लिए। अब इस डो में से एक साइज़ के लोई तोड़ लेंगे और इसे दबा दबा कर हाथ से गोल करके चपटा कर लेंगे। चॉपिंग बोर्ड पर हमने रखा है एक प्लास्टिक। अब इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा मूंगफली का तेल। आप चाहें तो इसकी जगह देसी घी भी लगा सकते हैं। अच्छे से इसे फैला लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे साबूदाने और आलू का पेड़ा। ऊपर से भी थोड़ा तेल लगा लेंगे। ऊपर से रखेंगे दूसरी प्लास्टिक और इसे बेलन से घुमा घुमा कर बिल्कुल पतला सा बेल लेंगे। अब ऊपर की प्लास्टिक को हटाएंगे और इसके किनारों को हाथों से घुमा घुमा कर बराबर कर लेंगे। ये पूड़ी तलने के लिए तैयार है।
आप इस पूड़ी को हाथ से फैलाकर भी बना सकते हैं। एक पेड़े को लेंगे, हाथ में थोड़ा तेल लगा लेंगे और इसे दबा दबा कर पतला सा फैला लेंगे। किनारे को अच्छी तरह से बराबर कर लेंगे और वापस से इसे दबा लेंगे। तो ये पूड़ी आप हाथ से फैलाकर बना सकते हैं। कढ़ाई में हमने मूंगफली का तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। सावधानी से प्लास्टिक से पूड़ी को उठाएंगे और इसे तेल में डाल देंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई के बीच में रखेंगे।
जब ये पूड़ी तेल से ऊपर आ जाएगा और एक साइड ब्राउन हो जाएगा तभी इसे पलटेंगे। इस पूड़ी को तुरंत ना पलटे, नहीं तो ये पूड़ी टूट जाएगी। इस पूड़ी को तलने में नॉर्मल पूड़ी से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। पूड़ी दोनों साइड ब्राउन हो गया है, अब इसे निकाल लेते हैं। तो कढ़ाई में किनारों पर इसे थोड़ा देर रोक कर रखेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा तेल निकल जाए और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसी प्रोसेस से सारी पूड़ी को तल लेंगे। नीचे दिए लिंक पर क्लिक करके आप मेरी सभी रेसिपी देख सकते हैं। ये पूड़ी ब्राउन हो गया है, अब इसे पलट देंगे और इसे तेल से निकाल लेंगे। सारी पूड़ी हमारी तलकर तैयार है। अब आप इसे तवे पर सेक कर भी बना सकते हैं। तो उसके लिए हम लेंगे थोड़ा बड़ा सा लोई और हाथ में गोल करके इसे चपटा कर लेंगे। प्लास्टिक पर हमने तेल लगा लिया है और हाथ में भी तेल लगा लिए हैं। अब उंगली से इसे दबा दबा कर रोटी की तरह फैला लेंगे। हाथ से घुमा घुमा कर किनारे को बराबर कर लेंगे। ये पराठा हमारा सेकने के लिए तैयार है। तवे को हमने हाई फ्लेम पर गरम कर लिया है। इस पर हमने लगा दिया है थोड़ा सा तेल। सावधानी से हाथ में पराठे को लेंगे और ऊपर से प्लास्टिक हटाकर इसे डाल देंगे तवे पर। ऊपर से लगाएंगे थोड़ा सा तेल। जब एक तरफ ब्राउन हो जाएगा तब इसे पलटेंगे। इसे तुरंत ना पलटें, नहीं तो ये टूट जाएगा। इस पराठे को सेकने में नॉर्मल पराठे से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। पराठा हमारा दोनों तरफ ब्राउन हो गया है। अब इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। फ्लेम को बंद कर देंगे। तो अब आप इस साबूदाने और आलू की पूड़ी भी बना सकते हैं और इस तरीके से पराठा भी बना सकते हैं। पराठा आप देख सकते हैं बिल्कुल पतला और बहुत ही अच्छा बना है। इसके साथ बना लें शिमला मिर्च और पनीर की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।